नीमच नगर पालिका में स्वच्छता संबंधित उपकरण के कबाड़ हो जाने का मामला अब तूल पकड़ता दिखाई दे रहा है। शहर में कांग्रेस के पार्षद इस पूरे मामले को लेकर नगर पालिका परिषद पर गंभीर आरोप लगा रहे हैं। नीमच नगर पालिका ने नीमच को स्वच्छता सर्वेक्षण में नंबर वन बनाए जाने को लेकर लाखों के साधन संसाधनों की खरीदी तो की, लेकिन उनके रखरखाव को लेकर लापरवाही के नतीजे में आज वे कबाड़ हो चली है। कचरा गाड़ियाँ हो या फिर डस्टबिन या अन्य साधन बड़ी तादाद में नगर पालिका के ही परिसर में कबाड़ होकर जंग खाए पड़े हैं, लेकिन इस ओर किसी का ध्यान नहीं है और नगर पालिका नए उपकरण खरीदने में लगी है, जिसे लेकर विपक्षी पार्षद इनकी खरीदी में कमीशन खोरी का आरोप लगाते हुए भाजपा की परिषद को घेरने में लगे हैं। जबकि इस पूरे मामले को लेकर नगर पालिका अध्यक्ष राकेश पप्पू जैन ने साफ कहा कि यह खरीदी पूर्व परिषद द्वारा की गई है, इस पूरे मामले से उनका कोई लेना देना नहीं और उन्होंने यह तमाम बातें कहकर अपना पल्ला झाड़ लिया।
जनता की कमाई के पैसों से जो मशीनें खरीदी थी, आज यहाँ पे कबाड़ खाने में भंगार पड़ी हुई है, भंगार जंग खा रही है। मशीन ले लो, जेसीबी ले लो, ट्रैक्टर ले लो, ट्राली ले लो, वैक्यूम मशीन ले लो, कचरा उठाने की, धूल साफ करने की, कई लाखों रुपए के अलग अलग संसाधन थे। इन्होंने स्वच्छता के नाम पे खरीदे, स्वच्छता के नाम पे जो पैसा आता है केवल कमीशन खोरी के चक्कर में ये प्रस्ताव पे ले आते हैं, उनको ले आते हैं, बोले मशीन खरीदेंगे जिससे स्वच्छ शहर पूरा धूल से भरा हुआ पड़ा है, हर जगह गड्ढे हैं, मगर स्वच्छता के नाम पे कोई साधन संसाधन का उपयोग नहीं किया जा रहा है। नगर पालिका अध्यक्ष और नगर, हमारे नगर पालिका के cmo और जो स्वास्थ्य अधिकारी है वो बंगला नंबर साठ पर जहाँ मशीन साधन संसाधन पड़े हैं वहाँ आकर झांकते भी नहीं है कि मशीनों की क्या हालत है। इसकी बार हम कई बार शिकायत भी कर चुके हैं, परिषद में मुद्दा भी उठा चुके हैं कि जो आपने साधन संसाधन खरीदे इनको उपयोग में लिया जाए कि कबाड़ खाने में खरीद, केवल खरीद रहे एक मशीन ही पीछे देख रहे हैं आप, यहाँ पे पंद्रह लाख रुपए की मशीन खरीदी थी, वैक्यूम मशीन उन्हें धूल साफ करने की, वो आज तक शहर में नहीं चली है। तो कहीं ना कहीं नगर पालिका के अधिकारी और जो जनप्रतिनिधि बैठे हुए हैं केवल कमीशन के चक्कर में मशीनें खरीदते हैं और उनको कोई लेना देना नहीं होता कि जनता के लिए जो मशीनें खरीदी थी जनता के राजस्व से पैसे से उनको उपयोग होना।
बंद नहीं है। जितनी कचरा गाड़ी खरीदी, कचरा गाड़ी चल रही है, डंपर चल रहे हैं, जेसीबी मशीन चल रही है और इसके अतिरिक्त ऐसा एक भी उपकरण नहीं है जो हमारे द्वारा खरीदा गया और वो उपयोग में नहीं आया हो। पूर्व परिषद द्वारा जो उपकरण खरीदे गए थे वे आज तक उपयोग में नहीं आए, वो जांच का विषय है। जो भी फोग मशीन है वे फोग मशीन चालू है। पूर्व के द्वारा खरीदी गई फोग मशीनें बंद पड़ी है। उन्होंने एक लाख उनचालीस में मशीन खरीदी थी एक फोग मशीन, हमने पैंतालीस हज़ार रुपये में एक फोग मशीन खरीदी है। आप उसी से अंदाज़ा लगा दें कि कमीशन किसने खाया है।
OF MP के लिए दीपक खताबिया की रिपोर्ट।